हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jasmine written by Bharati Mukherjee. Bharati Mukherjee एक इंडियन अमेरिकन कैनेडियन नॉवलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थी। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jasmine. ये bharati Mukherjee का थर्ड नॉवेल है जिसे पब्लिश किया गया था 1989 में। इसमें टोटल 26 चैप्टर्स है और इसका थीम जो है वो है personal identity, national identity, trauma और इमिग्रेंट एक्सपीरियंस। इस नॉवेल को सेट किया गया है 1980 के दशक में। इस नॉवेल के इंपॉर्टेंट कैरेक्टर से मिलते हैं Jasmine, जो कि इस नॉवेल की प्रोटैगनिस्ट है, नैरेटर है। इसका ओरिजिनल नेम है ज्योति। ये नॉवेल में Jasmine, ज्योति, जेन, जेज ऐसे कई नामों से रेफर होती है। प्रकाश वीज, ये ज्योति का पहला हस्बैंड होता है। ये बहुत ही मॉडर्न है, लिबरल विचारों का है, देहाती लोगों से इसके विचार काफ़ी आगे हैं। ये एज अ रिपेयरमैन काम करता है, इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस को ठीक करता है और एज अ बुक कीपर भी जॉब करता है और अपनी डिप्लोमा एग्जाम्स की पढ़ाई भी पूरी कर रहा है। ये अमेरिका जाने का सपना देख रहा होता है। टेलर हेज, ये कोलंबिया यूनिवर्सिटी में फिजिसिस्ट और एज अ रिसर्चर काम करता है और इसकी एक बेटी होती है, एडॉप्टेड बेटी डफ, जिसकी केयर करने के लिए वो Jasmine को हायर करता है। इस टेलर हेज की एक वाइफ होती है जिसका नाम होता है वाइली, लेकिन वो उसे छोड़ के चली जाती है। बड रिपल मेयर, ये एक बैंकर और लैंड ओनर है इन बैडन इयावा। माताजी पिताजी, ये ज्योति के माता पिता हैं। पार्टीशन से पहले ये दोनों लाहौर में रहते थे, लेकिन पार्टीशन के बाद में इनका लाइफ कम्प्लीटली चेंज हो जाता है। जहाँ ये लग्जरियस लाइफ जीते थे लाहौर में पार्टीशन से पहले, उसके एग्जैक्ट अपोजिट लाइफ वो हसनपुर में जीते हैं। दीदा ये पिताजी की माँ है, मतलब ज्योति की दादी है। मिस्टर वधेरा ये प्रकाश के प्रोफेसर हैं और ये प्रकाश को मोटिवेट करते हैं अमेरिका आने के लिए, ये कहते हुए कि अमेरिका में उसके जैसे टैलेंटेड लोगों की काफ़ी ज़रूरत है। लिलियन गॉर्डन ये फॉरेन में जो औरतें आती हैं अमेरिका में इमिग्रेंट, और उन्हें ये हेल्प देती है ताकि उन्हें वायलेंस और अब्यूज़ से बचाया जा सके। वो उन्हें अमेरिका के तौर तरीके सिखाती है और उन्हें खाना और शेल्टर भी प्रोवाइड करती है। Then डू जो है वो इस Jasmine और बर्ट रिपल मेयर का गोद लिया हुआ बेटा होता है, जो कि वियतनाम का रिफ्यूजी होता है, वियतनामीज रिफ्यूजी। उसमें और प्रकाश में काफ़ी सिमिलरिटीज़ होती है, इसलिए वो Jasmine के, Jasmine को उससे काफ़ी ज़्यादा लगाव रहता है। उसके बाद में डैरल, ये बर्ड रिपल मेयर का नेबर होता है, नेबर का बेटा होता है एक्चुअली डैरल। ये नॉवेल में हमें दिखाई देता है कि सुसाइड कर लेता है। तो ये हो गई इस नॉवेल की इम्पोर्टेंट कैरेक्टर। अब शुरुआत करते हैं इस नॉवेल की स्टोरी की। तो नॉवेल की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि Jasmine जो है वो अपनी मेमोरीज जो है वो बता रही है। She is sharing the memories, retelling the story of her life.
बचपन से वो बातें बताना शुरू करती है। जब वो सात साल की थी, नदी के किनारे कुछ औरतों के साथ में वो गई थी गांव में, हसनपुर में, जो कि जालंधर ज़िले में आता है। वहाँ पर ये रहती है, वहीं उसका जन्म होता है। तो एक दिन एक बरगद के पेड़ के नीचे बैठा हुआ फ़कीर जो है वो सात साल के बच्ची को, ज्योति को देखते हुए एक भविष्यवाणी करता है कि ये बहुत ही जल्दी कम उम्र में विधवा होगी और निर्वासित जीवन जिएगी। ये सुनने के बाद में ज्योति जो है वो इस भविष्यवाणी को मानने से मना कर देती है। वो फ़कीर जो है उसे धक्का दे देता है, जिसकी वजह से ज्योति के फोरहेड पर एक स्टार का जो है चिन्ह तैयार हो जाता है। अब ये ज्योति जो है ये हसनपुर में एक स्कूल में पढ़ती है। वहाँ के मास्टर जी जो है वो ज्योति में का टैलेंट देखते हुए उसे मोटिवेट करती है कि वो इंग्लिश को, इंग्लिश की बुक्स पढ़े या इंग्लिश में मास्टरी करने की कोशिश करे, मतलब इंग्लिश अच्छे से बोलने की कोशिश करे। और ये जो Jasmine है ये इसको भी इंग्लिश में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट होता है। जब उसे शादी करनी होती है तो वो अपने भाइयों से एक ही सवाल पूछती है कि क्या उस लड़के को इंग्लिश बोलना आता है, मतलब she is so much interested in learning English. तो ये जो मास्टर जी होते हैं स्कूल में के, ये Jasmine के, ज्योति के पेरेंट्स से जाके बात करते हैं, माता जी पिताजी से, कि उसे स्कूल में कुछ और साल पढ़ाया जाए। तो उनके रिक्वेस्ट पे माताजी पिताजी जो है वो मान जाते हैं और उसे उन Jasmine की दोनों बहनों से तीन साल ज़्यादा उसे स्कूल में पढ़ाते हैं। अब परमिशन तो दे देते हैं इस ज्योति के पिता, लेकिन एक दिन वो ज्योति के पिता जो होते हैं उन्हें एक बैल जो है वो पटक देता है, जिसमें उनकी मौत हो जाती है। फिर चौदह साल की उम्र में ये ज्योति जो है वो अपने ही भाई के एक दोस्त से बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो जाती है, बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाती है। उसका नाम होता है प्रकाश। प्रकाश जो है उसके विचार मैंने जैसे आपको कहा कि काफ़ी लिबरल थे। हसनपुर में एक्चुअली सिख और हिंदू लोगों के बीच में काफ़ी ज़्यादा तनाव निर्माण हो जाता है। सिख लोग जो है वो हिंदू लोगों को वहाँ से खदेड़ देना चाहते हैं या उन्हें वहाँ से भगा देना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि हिंदू लोगों का होना उनके लिए घातक है। तो इसी बीच में जो है वो दो ग्रुप पड़ जाते हैं हसनपुर में। और ये प्रकाश जो है वो काफ़ी अलग विचारों का होता है। वो सिख लोग जो होते हैं उनके एग्जैक्ट अपोजिट होता है। तो जब प्रकाश के विचार ये ज्योति सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा उससे प्रभावित हो लेती, उसने प्रकाश का एक्चुअली देखा नहीं होता है। तो वो अपने भाई से पूछती है, मतलब जब उसका भाई पूछता है कि क्या तुम प्रकाश से शादी करना चाहोगी, तो पूछती है कि क्या प्रकाश अंग्रेज़ी बोल पाता है। तो जिस पे इस पे उसका ज्योति का भाई उसे बताता है कि प्रकाश बहुत अच्छी अंग्रेज़ी बोलता है और वो आने वाले कुछ समय में अमेरिका जाने का प्लान कर रहा है। जिसके बाद में ज्योति जो है वो शादी करने के लिए हामी भर देती है। तो चौदह साल की उम्र में ज्योति और प्रकाश की शादी हो जाती है। प्रकाश बहुत ही प्रोग्रेसिव विचारों का होता है और वो ज्योति से कहता है कि वो उसे नाम से ही बुलाए, जैसे कि शहरों में या खेड़ों में ऐसा नहीं होता है कि औरतें अपने हस्बैंड को नाम से बुलाए, लेकिन वो ज्योति से कहता है कि वो उसे उसके नाम से ही बुलाए। वो ज्योति का नाम Jasmine कर देता है। ये एक्चुअली एक तरीके का इंडिकेशन है कि उसका पास्ट लाइफ जो है वो ब्रेक हो चुका है ज्योति का, और अब उसका एक नया लाइफ शुरू हो रहा है जो कि प्रोग्रेसिव है। प्रकाश के एक प्रोफेसर होते हैं मिस्टर वधेरा, उनका लेटर प्रकाश को मिलता है। वो उसे काफ़ी बार मोटिवेट करते हैं कि वो अमेरिका आ जाए, वहाँ पर आकर पढ़ाई करे, क्योंकि उसके जैसे टैलेंटेड लोगों की यहाँ पे ज़रूरत होती है अमेरिका में। तो प्रकाश जो है वो, जैसे मैंने आपको कहा कि वो रेडिकल सिख्स जो होते हैं, उनकी जो प्रिंसिपल्स होते हैं, उनकी जो सोच होती है हिंदुओं के ख़िलाफ़, उसके अगेंस्ट वो खड़ा रहता है ओपनली, जिनको खालसा अलायंस कहा जाता था रेडिकल सिख्स को। तो प्रकाश ऐसे उलझ जाता है एक बार सिख लोगों के साथ में जब शादी से पहले। एक दिन जब प्रकाश ज्योति से कहता है शादी के बाद में, जब वो एक अलग अपार्टमेंट में रहना शुरू कर देते हैं, तो प्रकाश जो है वो ज्योति को बताता है, आई मीन Jasmine को, कि उसे एक लेटर मिला है। मतलब उसका जो एडमिशन उसने एप्लीकेशन जो दिया था फ्लोरिडा यूनिवर्सिटी में, वो एक्सेप्ट हो चुका है, तो अब उसे फ्लोरिडा जाना पड़ेगा। तो वो कहता है कि मैं उसे तुम्हें लेटर्स लिखूंगा, तुम्हें काफ़ी बार कॉल करूँगा। ये सुनकर ज्योति थोड़ी अपसेट हो जाती है, लेकिन बाद में वो ये सोचकर खुश होती है कि चलो एटलीस्ट प्रकाश का सपना पूरा होने वाला है। अब सेलिब्रेटरी गिफ्ट बोलकर प्रकाश जो है वो ज्योति Jasmine को एक खूबसूरत सी साड़ी देना चाहता है। वो उसे एक साड़ी शॉप में लेकर जाता है, लेकिन वहाँ पर उस साड़ी शॉप में जब Jasmine साड़ियाँ ट्राई कर रही होती है तो उसी टाइम पर खालसा अलायंस के दो मेंबर आकर एक होममेड बॉम्ब जो है वो वहाँ पर लगा जाते हैं और वहाँ पे ब्लास्ट हो जाता है, जिसमें प्रकाश की मौत हो जाती है। इसके बाद में Jasmine जो है वो विधवा हो जाती है। वो अपने माँ और भाइयों के साथ में रहने के लिए चली जाती है। वहाँ पर उसकी दीदा उसे काफ़ी कोसती है, ये कहते हुए कि तुमने जो है रिचुअल्स का पालन नहीं किया ठीक से, इसलिए तुम्हारे पति की डेथ हो गई वगैरह वगैरह। वो सब कुछ सुनती है। एक दिन Jasmine जो है, क्योंकि दिल ही दिल में उसके चल रहा होता है कि वो प्रकाश का सपना पूरा करेगी, वो फ्लोरिडा यूनिवर्सिटी जाने की सोचती है और डिसाइड करती है कि प्रकाश का जो सूट है वो उसे वहाँ पर ले जाकर जलाएगी ताकि प्रकाश के आत्मा को जो है वो शांति मिल सके। इसके लिए वो अपने भाई से बात करती है। वो कहती है कि वो उसकी मदद करे ताकि एक फ़ेक पासपोर्ट बनाया जा सके और फिर वो फ्लोरिडा के लिए निकल सके। तो उसका भाई एक्चुअली थोड़ा टेंशन में आता है क्योंकि Jasmine की उम्र ज़्यादा नहीं होती और इतनी कम उम्र में वो अकेली इतनी दूर जाएगी, वो भी फेक डॉक्यूमेंट्स के साथ में। लेकिन Jasmine की ज़िद के आगे कुछ नहीं चलता और आखिर वो उसकी मदद करता है और उसे फेक पासपोर्ट बनवा देता है। इसके बाद में जब Jasmine यूरोप से फ्लोरिडा जाने वाली एक द गल्फ शटल नाम के शिप में बैठती है तो उसकी मुलाकात वहाँ पे एक जमाइका से बिलोंग करने वाले मैन से होती है जो किंग्सलैंड जा रहा होता है।
उस शिप का एक कैप्टन होता है जिसका, जिसे हाफ फेस कहकर बुलाते हैं लोग। तो ये जो किंग्सलैंड जाने वाला बंदा होता है, ये Jasmine को बोलता है कि ये हाफ फेस बहुत ही डेंजर बंदा है, तुम इससे बचकर रहना। और उसके प्रोटेक्शन के लिए, मतलब Jasmine के प्रोटेक्शन के लिए वो बंदा उसे एक चाकू भी देकर जाता है। जब शिप अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचती है फ्लोरिडा में और ये Jasmine जो है वो पैदल चल रही होती है, तो हाफ फेस उसे अपने साथ में लेकर आता है, ये कहते हुए कि बॉर्डर पर उसने अकेले यूँ चलना उसके लिए ख़तरनाक हो सकता है। तो Jasmine भी क्योंकि वहाँ नहीं होती है तो वो हाफ फेस की मदद ले लेती है, लेकिन हाफ फेस उसे धोखे से एक रिमोट होटल में लेकर जाता है और वो उसका वहाँ पे रेप कर देता है। Jasmine सोचती है कि वो खुद का मर्डर कर देगी, खुद को मार देगी, लेकिन नेक्स्ट मोमेंट में वो सुसाइड का जो विचार है वो त्याग देती है और वो सोचती है कि मैं अगर मर गई तो प्रकाश का सपना अधूरा रहेगा, तो क्यों ना मैं हाफ फेस को ही मार दूँ, और वो हाफ फेस का मर्डर कर देती है। वहाँ से वो निकलती है बहुत ही बुरी कंडीशन में, मेंटली, इमोशनली, फिजिकली सब तरीके से वो टूट चुकी होती है और वो पैदल ही चलना शुरू कर देती है उस होटल से। वहाँ पर कुछ देर बाद में उसकी मुलाकात होती है लिलियन गॉर्डन से। लिलियन गॉर्डन जो है वो देखती है कि ज्योति की टंग जो है वो स्लिट हो चुकी है, कट चुकी है। वो उसे घर लेकर आती है, डॉक्टर को बुलाकर उसका इलाज करवाती है, उसे नए अमेरिकन क्लोथ्स दिलवाती है, उसे एक हफ्ते तक अपने पास में रखती है, उसे अमेरिकन मैनरिज्म सिखाती है ताकि जब भी वो बाहर जाए तो वो कॉन्फिडेंट रहे घूमते वक्त और कोई उसे पकड़ ना पाए कि ये इमिग्रेंट है करके। एक हफ्ता ज्योति जो है उस लिलियन गॉर्डन के बे-, बड़ी बेटी के साथ में रूम शेयर करती है जिसका नाम होता है केट। वो एक बहुत ही सक्सेसफुल फोटोग्राफर होती है। उसके बाद में एक हफ्ते बाद ये ज्योति Jasmine जो है ये लिलियन गॉर्डन को रिक्वेस्ट करती है कि वो क्वींस नाम का जो एरिया होता है, अ, फ्लोरिडा में, वहाँ वो जाना चाहती है क्योंकि वहाँ पर ये इस प्रकाश का जो प्रोफेसर होता है मिस्टर वधेरा वो रहते हैं। तो Jasmine के रिक्वेस्ट पे लिलियन गॉर्डन जो है वो उसे बस में बिठा देती है, साथ में एक कार्ड देती है जिस पर केट का नंबर लिखा होता है ताकि कुछ भी ज़रूरत पड़े तो वो केट से जो है वो कांटेक्ट कर सके। अब ये मिस्टर वधेरा के साथ में Jasmine रहने लगती है, फैमिली अच्छी होती है, मिस्टर वधेरा होते हैं, उनकी एक यंग वाइफ निर्मला होती है और उनके सीनियर पेरेंट्स होते हैं, elderly parents, two elderly parents. तो ये चारों लोगों के साथ में Jasmine जो है वो रहने लगती है। लेकिन मिस्टर वधेरा के घर में जो है वो hindi बोली जाती है, आसपास में भी सारा इंडियन माहौल ही होता है और ये Jasmine जो है वो वहाँ पर अपने आप को इंडिपेंडेंट फील नहीं करती क्योंकि कहीं ना कहीं मिस्टर वधेरा का उसने एहसान लिया है ऐसा उसे फील हो रहा होता है और उसमें उसे वो कॉन्स्टेंटली डर सता रहा होता है कि कहीं वो पकड़ी ना जाए। वो सफोकेटेड फील करती है मिस्टर वधेरा के यहाँ। एक दिन उसे ये भी पता चलता है कि मिस्टर वधेरा जो वो एक्चुअली कोई प्रोफेसर है ही नहीं, वो तो वुमन हेयर जो होते हैं, मतलब औरतों के जो बाल होते हैं उन्हें इम्पोर्ट करने का बिजनेस करते हैं।
वो मिस्टर वधेरा से रिक्वेस्ट करती है Jasmine कि वो उसे एक हाई क्वालिटी का ग्रीन कार्ड जो है, फेक ग्रीन कार्ड, वो दिलवाने में उसकी मदद करे। उसके बाद में ये जो Jasmine है ये शिफ्ट हो जाती है मैनहट्टन में और वो मिलती है केट से, और केट मतलब लिलियन गॉर्डन की बेटी। केट से मिलने के बाद में केट जो है Jasmine की मुलाकात करवाती है उसके फ्रेंड से, जिनका नाम होता है टेलर और वाइली हेज। अभी टेलर और वाइली हेज कपल जो है इन्होंने एक बेटी एडॉप्ट की होती है जिसका नाम होता है डफ। टेलर जो कि फिजिसिस्ट है और वाइली जो है वो एक पब्लिशर है, एडिटर है। अब ये Jasmine जो है वो as a caretaker job करने लगती है डफ के साथ में। बहुत ही स्पेशियस उनका अपार्टमेंट होता है। Jasmine को तीन गुना ज़्यादा पैसा मिलता है जो उसने सोचा भी नहीं होता, इतना ज़्यादा पैसा उसे मिलता है जितना वो हैंडल भी नहीं कर पाती है, और उसे इंडिपेंडेंट फील होने लगता है। वो टेलर के प्यार में पड़ने लगती है धीरे धीरे, और वही हर टेलर का भी होता है। बीच में वाइली जो है वो इस टेलर को छोड़ के, मतलब अपने हस्बैंड को छोड़ के चली जाती है किसी और के साथ में। तो टेलर और Jasmine जो है वो करीब आ जाते हैं और एक फैमिली की तरह तीनों रहने लगते हैं, टेलर, Jasmine और डफ। एक दिन ये तीनों जो है एक पार्क में जाते हैं जहाँ पर एक हॉट डॉग वेंडर होता है। तो वो hot dog vendor actually Khalsa line का मेंबर होता है, एक सिख होता है जिसने प्रकाश को मारा होता है। जैसे ही Jasmine उसको देखती है वो पहचान जाती है और वो बंदा भी Jasmine को पहचान जाता है। तो Jasmine बहुत डर जाती है, उसे लगता है कि अब वो Jasmine को मार देगा और साथ में टेलर और डफ को भी मार देगा। उसे पैनिक अटैक अटैक आता है। वो देखकर टेलर उसे तुरंत घर लेकर आता है। तब Jasmine घर आने के बाद में उसे सब कुछ बताती है जो कुछ भी इंडिया में हुआ था। उस डर की वजह से Jasmine जो है वो टेलर से रिक्वेस्ट करती है कि वो इयावा जाना चाहती है। तो फिर वो वहाँ से इयावा के लिए निकल पड़ती है। वहाँ पर उसकी मुलाकात होती है मिसेस रिपल मेयर से। अभी मिसेस रिपल मेयर का बेटा होता है बर्ड रिपल मेयर, जो कि एक बैंकर है। तो बर्ड रिपल मेयर न सिर्फ Jasmine को जॉब ही नहीं देता है बल्कि उसके रिलेशन में भी आ, मतलब उन दोनों के बीच में लव डेवलप होता है और अल्टीमेटली वो एक रिलेशन में भी आ जाते हैं। बर्ड तुरंत ही अपनी वाइफ कैरिन को डिवोर्स दे देता है और वो Jasmine के साथ में रहने लगता है। बर्ड और Jasmine का एक एडॉप्टेड बेटा होता है जिसका नाम होता है डू. ये डू जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंजीनियरिंग की तरफ उसका अट्रैक्शन होता है और इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ें उसे काफ़ी अट्रैक्ट करती हैं। ये दोनों चीज़ें देखने के बाद में Jasmine को प्रकाश की याद आती है, क्योंकि प्रकाश को भी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस, इंजीनियरिंग इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। एक लोकल फार्मर इस बर्ड रिपल मेयर को एक दिन गोलियां मार देता है। कमर के नीचे का पार्ट जो है वो उसका पैरालाइज्ड हो जाता है इस हादसे में।
जिसके बाद में बड की लाइफ जो है पूरी तरीके से चेंज हो जाती है, लेकिन Jasmine जो है वो बड का पूरी तरीके से ध्यान रखती है। Jasmine उस टाइम पे कुछ टाइम बाद में बड से प्रेग्नेंट भी होती है। बड उसे कई बार बोलता है कि शादी कर लेते हैं, शादी कर लेते हैं, लेकिन Jasmine हामी नहीं भरती। इस बड का एक नेबर होता है जिसका नाम होता है डैरल लूट्स। ये डैरल जो है इसके पिता जो थे ये बड के काफ़ी अच्छे रिलेशन में थे, लेकिन एक दिन उनकी डेथ हो जाती है। कोई मैक्सिकन फूड जो उनके गले में अटक जाता है और उनकी डेथ हो जाती है डैरल के पिता की। इसके बाद में डैरल को बहुत टेंशन आता है कि वो इतने बड़े फार्म का अकेले कैसे ध्यान रखेगा, तो वो सोचता है कि वो फार्म को बेच देगा। जाने से पहले वो Jasmine के सामने अपने दिल की बात रखता है, उससे कहता है कि तुम मेरे साथ में न्यू मैक्सिको शिफ्ट हो जाओ, वहाँ पर हम एक Radio Shack franchise store open करेंगे। लेकिन Jasmine जो है वो उसे मना कर देती है, जिसके बाद में डैरल जो है वो अपने आप को मार देता है, सुसाइड कर लेता है। और डू भी एक दिन जब उसकी उम्र सत्रह साल होती है तो बड रिपलमेयर और Jasmine को छोड़ के वो भी लॉस एंजल्स के लिए चला जाता है, जहाँ उसकी बड़ी बहन रहती है। उसे कहीं से एड्रेस मिलता है तो वो चला जाता है। अब कई सालों बाद में Jasmine को टेलर हेस का लेटर मिलता है। उस लेटर के अकॉर्डिंग अब टेलर और उसकी जो एडॉप्टेड बेटी होती है डफ, वो दोनों Jasmine से मिलने आने वाले होते हैं। अब इस बीच क्योंकि बड जो है वो Jasmine को इंसिस्ट कर रहा होता है शादी के लिए, इससे पहले कि उसकी डिलीवरी हो उसी के बच्चे से, लेकिन Jasmine हामी नहीं भरती। एक दोपहर जब टेलर आ जाता है गाड़ी लेकर और उसके साथ में डफ भी होती है, तो ये Jasmine जो है वो बहुत ही कन्फ्यूजन में होती कि वो क्या करे, क्योंकि अभी बड़ की कंडीशन ऐसी नहीं होती और बड़ के प्रति उसकी जो ड्यूटी होती है, या तो वो उसको इम्पोर्टेंस दे या फिर अपने प्यार को इम्पोर्टेंस दे, मतलब टेलर हेज को, क्योंकि वो चाहती कि वो टेलर हेज के साथ में जाए। तो Jasmine जो है वो अल्टीमेटली टेलर की कार में जाके बैठ जाती है, मतलब वो टेलर को चुनती है और अपनी जर्नी जो है वो कैलिफोर्निया की तरफ वो शुरू करती है। तो इस तरीके से ये नॉवेल जो है वो ख़त्म होता है। अगर आपको एनालिसिस अच्छा लगा हो तो don't forget to subscribe to the channel and hit the like button.